Everybody, welcome to my channel Best Knowledge. तो आज मैं आप लोगों के साथ जो शेयर करने वाली हूँ वो है परसेप्शंस। परसेप्शंस का जो टॉपिक है आपके साइकोलॉजी के अंदर आपको मिल जाएगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक से। तो चलिए, Whenever sense organ come in contact with a word and we are stimulated by the external stimuli and receive a sensation, idea results in perception. Sensation precedes perception. Sensation is the initial response of an individual to a st- stimuli. Perceptions is the interpretations of sensory stimuli which reaches the sense organs and the brain. Interpretations give meaning to sensation and we becomes aware of objects. Sense organs हमारे क्या हैं? हमारे पास फाइव सेंस ऑर्गन्स हैं। आई विजुअल सेंसेशन, ईयर यानी कि ऑडिटरी सेंसेशन है, राइट। जो नोज है वो olfactory sensations, tongue taste sensation और स्किन। ये फाइव सेंसरी ऑर्गन्स जिनके थ्रू जो भी इंटरनल स्टिमुलाई है या सेंसेशन है वो रिसीव करते हैं। जब हम रिसीव करेंगे तो सेंसेशन नर्व के थ्रू स्पाइनल कॉर्ड तक जाएगा, स्पाइनल कॉर्ड से फिर हमारे ब्रेन तक जाएगा, राइट। ब्रेन उस सेंसेशन का इंटरप्रिटेशन करेगा जिससे हम अवेयर होंगे कि किस टाइप का सेंसेशन होगा, राइट। अब जैसे कि हम बात करते हैं कि कभी-कभी हमारी जो फिंगर है में कोई भी गर्म ऑब्जेक्ट टच हो जाता है तो हमें उस वक्त पता चलता है कि हमें कुछ गर्म ऑब्जेक्ट टच हुआ है। कुछ माइनर सेकंड बाद वो माइनर इंफॉर्मेशन हमारे ब्रेन तक जाती है। जब हमें कुछ गर्म चीज़ टच होती है, मीन्स हमारे स्किन में हीट सेंसेशन रिसीव किया, उसको नर्व के थ्रू स्पाइनल कॉर्ड से ब्रेन तक गया, ब्रेन ने उसको इंटरप्रेट किया, राइट। फिर मोटर एक्टिविटी की, हमने अपना हाथ हटाया, तो ये होता है सेंसेशन। जैसे मैंने टच का जो सेंसेशन है बताया कि जैसे आप मेरी बात को सुन रहे हैं तो आप कान से क्या है ऑडिटरी सेंसेशन मिल रहा है, तभी तो उसका ब्रेन उसे समझा पा रहा है कि ठीक वैसे ही आप साइड शो देख रहे हैं जो टीवी या यूट्यूब पर चल रहा है, ये आपको दिख रहा है, तो ये क्या है, विजुअल सेंसेशन मिल रहा है। जो यहाँ पर लिखा है आप पढ़ पा रहे हैं, ये विजुअल सेंसेशन है। हमारे आसपास जहाँ पर हम हैं, अगर आपको गर्म या ठंड महसूस हो रही तो आपको कैसे पता चलता है कि हमारी स्किन सेंसेशन रिसीव करती है और उसके बाद हमें मालूम चलता है कि गर्मी लग रही है या ठंड। फॉर एग्ज़ाम्पल, कोई अगर पेशेंट है, यानी कि वो पैरालाइज वाला पेशेंट है, उस पेशेंट की कोई बॉडी पार्ट सुन्न हो जाता है, वहाँ ना तो गर्मी फील होती है और ना ही ठंड फील होती है। पर ऐसा क्यों? क्योंकि सेंसेशन रिसीव भी नहीं कर पा रहा है। ओके, ठीक वैसे ही हमारे सेंसरी ऑर्गन से सेंसेशन रिसीव करते हैं, वो सेंसरी ऑर्गन के थ्रू वो सेंसेशन फिर पाथवे के थ्रू मीन्स वो नर्व के और ब्रेन के रास्ते चले जाते हैं। ब्रेन उसे आइडेंटिफाई करता है, सेंसेशन परसीव्ड परसेप्शंस, यानी कि सेंसेशन Perception वाला प्रोसेस है।
ये इनिशियल रिस्पॉन्स सेंसेशन होता है जब हम कोई भी चीज़ रिसीव करते हैं। परसेप्शंस क्या है, ये एक इंटरप्रटेशंस है। स्टिमुलाई सेंसरी हमें मिलना है, उसको हम इंटरप्रटेट करते हैं, उसे समझते हैं, उसे हम बोलते हैं परसेप्शंस। वो सेंसेशन है या परसेप्शंस उस सेंस ऑर्गन के थ्रू ब्रेन तक पहुंचता है। उसके बाद इंटरप्रटेशंस यानी कि इंटरप्रटेशन मीन्स अनुवाद करना। इंटरप्रटेशन के थ्रू ही हमको मीनिंग मिलता है कि जो इसमें पर्टिकुलर सेंसेशन का, उसे हम समझ पाते हैं कि किस टाइप का सेंसेशन है और क्या है। उसके थ्रू हम ऑब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट के थ्रू अवेयर होते हैं। Perception फिर से बता देती है कि सेंसेशन ऑर्गन है, सेंस ऑर्गन के थ्रू हम क्या करते हैं, इसमें स्टिमुलस रिसीव करते हैं, ठीक है। और स्टिमुलस हमारे सेंसरी पाथवे यानी कि नर्व स्पाइनल कॉर्ड के थ्रू ब्रेन तक पहुंच जाता है और ब्रेन तक जाने के बाद हम इंटरप्रटेशन होता है, तब हम समझ पाते हैं कि अगर हम कोई गर्म चीज़ को टच करते हैं तो हमें अचानक समझ नहीं आता, थोड़ी देर में समझ आता है, मतलब सेंसेशन ब्रेन तक चला गया, राइट। ब्रेन ने बताया कि गर्म है वो ऑब्जेक्ट, तभी हम वहाँ से अपने हाथ को हटा पाते हैं, राइट। अब नेक्स्ट आता है Perception डेफिनेशन। नेक्स्ट इसके बाद आता है definition. Perception is the experience of object, event और relationship obtained by the extracting information from the and interpreting sensation. Means perceptions क्या है, अभी मैंने आपको बताया। तो एक एक्सपीरियंस है, राइट, ऑब्जेक्ट का, इवेंट का, रिलेशनशिप का, जो भी ऑब्टेन करते हैं या इंफॉर्मेशन क्या करते हैं, एक्सट्रैक्ट करते हैं फॉर्म या इंटरप्रेटिंग सेंसेशन। सेंसेशन को इंटरप्रेट करके सेंसेशन से हम इंफॉर्मेशन लेते हैं, उससे उसी पर क्या है, Perception बोला जाता है, राइट। नेक्स्ट इसके बाद आता है, नेक्स्ट इसके बाद आता है Factor Affecting Perceptions. There are individual differences in perceptual and ability to people many perceive the same stimuli differently. यानी कि परसेप्शंस क्या है, जो सेंस ऑर्गन्स के थ्रू सिग्नल लेते हैं और ब्रेन तक पहुंचता है, ठीक है। ब्रेन क्या करता है, वहाँ तक उसे सिग्नल देता है। तो इसमें क्या है कि ऑर्गन इन्वॉल्व थे, जैसे कि रिसेप्टर रिसीव करते हैं सिग्नल, फिर नर्व उसे कैरी करती है, पाथवे है, स्पाइनल कॉर्ड हो गया, ब्रेन तक लेकर जाएगी। ब्रेन उसे समझता है, बताता है कि ये जो मैंने पाथवे बताया है इसे हमने समझा है। जो हम परसीव करते हैं, जो सेंसेशन है उसे हम समझ पाते हैं। इन पाथवे में, इन सेंटर्स में, ब्रेन में कहीं भी कुछ भी डायरेक्शन होता है तब हम अच्छे से या जो रियल है परसेप्शंस कर पाते हैं।
मतलब यहाँ पर क्या है, इंडिविजुअल डिफरेंसेस होता है। परसेप्चुअल एबिलिटीज़, परसेप्शंस करने, परसीव करने में हर इंसान की अलग अलग एबिलिटीज़ होती हैं। दो पर्सन यानी कि टू टाइप से परसेप्शंस परसीव कर सकता है। सेम स्टिमुलाइज को टू इंसान अलग अलग तरीके से ले सकता है। इसमें स्टिमुलाइज सेम होता है, इंडिविजुअल डिफरेंसेस की वजह से, लोगों की थिंकिंग की वजह से वो जो मैसेज था वो लोगों ने अलग अलग परसीव किया, जो सेंसेशन था वो अलग अलग परसीव किया, राइट। जो फैक्टर अफेक्टिंग अलग अलग लोगों से अफेक्ट होता है, इंडिविजुअल डिफरेंसेस होता है, अलग अलग टाइप से सोचने का होता है, अलग अलग टाइप से वो क्या करता है, परसीव करता है, राइट। नेक्स्ट इसके बाद आता है सेंस ऑर्गन्स, यानी कि इसमें क्या कहा गया है, perception depend upon the sense organs of respected on which the stimuli act and sensory neurons which transmit the nerve current from the receptor to the sensory area of the brain. For examples, it cones are not developed in the retina, color cannot be perceived. यानी कि जो हमारी स्किन का पार्ट है वो सुन हो जाता है। जैसे हम दांत निकलवाने जाते हैं या हमारी बॉडी का कोई भी सेंसरी जो सर्जरी होती है उस वक्त उस एरिया को सुन किया जाता है। उस टाइम पर एनेस्थीसिया दिया जाता है। एनेस्थीसिया देने के बाद उस एरिया पर कट लगाया जाता है, सर्जरी की जाती है, राइट। उस टाइम पर पेन सेंसेशन रिसीव ही नहीं होता। वैसे ही सेंस ऑर्गन में कुछ डिफेक्ट है तो वो व्यक्ति, वो पर्सन Perception नहीं कर पाएगा, परसीव नहीं कर पाएगा, वो परसेप्शंस को अफेक्ट कर देगा। अगर सेंस ऑर्गन सही से काम नहीं करेगा तो वो सेंस ऑर्गन है, राइट, परसेप्शंस सही से काम नहीं कर पाएगा, वो ब्रेन तक सिग्नल नहीं पहुंचाएगा, हम उसको परसीव नहीं कर पाएंगे। ये है सेंस ऑर्गन्स। नेक्स्ट इसके बाद आता है brain. Perceptions depend upon the functioning capacity of the both sensory and associations area of the brain. For example, if the auditory area is the destroyed, we cannot have auditory perceptions. Sense organs के थ्रू हम परसीव कर पाएंगे, राइट। रिस्पेक्टर से, नर्व से परसीव किया और ब्रेन तक सिग्नल कर पाते हैं, राइट। फर्स्ट पॉइंट हमने देखा कि हमारा सेंस ऑर्गन सही से काम नहीं कर पा रहा है, इससे ब्रेन को सिग्नल नहीं मिल रहा है, राइट। यानी कि यहाँ पर हमारा सेंस ऑर्गन अच्छे तरीके से काम कर रहा है, रिस्पेक्टर अच्छे से काम कर रहा है, पाथवे हमारा सही है, वो ब्रेन तक बिल्कुल सही जो भी सिग्नल परसीव मिल रहा है उसको हम ब्रेन तक ले जा रहे हैं। लेकिन अगर ब्रेन में और ब्रेन में अलग-अलग सेंटर्स होते हैं, राइट, ये क्या होते हैं, हेरेंचिक सेंटर है, राइट, सेंट्री सेंटर है, सेंसरी सेंटर है, विजुअल सेंटर्स है, अलग-अलग सेंटर्स बने होते हैं, वहाँ पर वो पर्टिकुलर सिग्नल होते हैं, राइट। यानी कि वो है पर्टिकुलर सिग्नल जाता है और वो उसका इंटरप्रिटेशन करता है। अगर ब्रेन में वो सेंटर सही से काम नहीं कर रहा है तो डिफेक्टिव है, तो ब्रेन उसको परसीव नहीं कर पाएगा, चाहे हम सही से रिसीव कर रहे हैं पर ब्रेन परसीव नहीं कर पा रहा है। जो Perception है वो डिपेंड करता है कि सेंसरी एरिया पर भी और जो एसोसिएटेड एरिया है उसके आसपास ब्रेन का उस पर भी। अगर ऑडिटरी एरिया जो है ब्रेन, ब्रेन का, तो वो अगर डिस्ट्रॉय है, डैमेज है, काम नहीं कर पा रहा है, तो हमारा जो कान है वो ऑडिटरी सेंस सही से काम कर रहा है, ईयर अच्छे से काम कर रहा है, पर हम रिसीव कर रहे हैं पर ब्रेन तक पहुंचा भी रहे हैं। हमारे ब्रेन में ऑडिटरी एरिया है वो डैमेज हो चुका है, जिसकी वजह से हम सिग्नल परसीव नहीं कर पा रहे। नेक्स्ट इसके बाद आता है memory image of the past experience. Memory image help us the comparisons of the object or stimuli before us. General perceptions involve the intergeneration of the sensory experience in the light of past experience and present psychological condition. Experiment have shown that whenever we come in contact with new stimuli, we are inclined to interpret name in the term of the our experience we stimuli, stimular and stimuli in the past. For example, a child has come in contact with a horse for first time. He has already seen a cow. When he asks what is the may say it is cow like a cow. Means इसमें कहा है हमारी मेमोरी में जो हमने पास्ट एक्सपीरियंस किया है, बीते हुए समय में जो एक्सपीरियंस किया उसकी इमेज हमारे माइंड में फिट कर लेते हैं, हमारे परसेप्शंस को अफेक्ट करता है। जैसे मीन्स हम जो कुछ भी नया देखते हैं, हमारी पिछली दुर्घटनाएँ हुई हो तो उससे क्या होता है, उनसे जुड़ने की कोशिश करते हैं, तो मिलाकर कुछ कैलकुलेशन निकालते हैं और उससे हम परसीव करते हैं और समझते हैं। एक्सपेरिमेंट ने बताया है कि अगर हम कुछ नया स्टिमुलस को यूज़ करते हैं तो उसको हम तो हमारे कुछ पास्ट एक्सपीरियंस उसके जैसे ही पास्ट एक्सपीरियंस के साथ जुड़ते जोड़ते हैं, राइट। फॉर एग्जांपल जैसे इसमें कहा है एक बच्चे ने एक घोड़े को पहली बार देखा, यानी कि हॉर्स को पहली बार देखा, और बच्चे ने घोड़े देखने से पहले एक काऊ भी देखी। तो उस टाइम पर हम बच्चे से पूछते हैं कि ये क्या है, पर बच्चा क्या आंसर देगा कि ये काऊ जैसा दिखाई दे रहा है, पर उस बच्चे ने उस इमेज को अपने माइंड में छाप लिया है कि ये काऊ ही है और ये उस बच्चे की मेमोरी इमेज था, राइट। और उस टाइम पर नया स्टिमुलस मिला, ये काऊ है, तो उसने उसको काऊ में एसोसिएटेड किया कि ये बिल्कुल काऊ से मिलता जुलता है, जैसे कि काऊ के पैर चार हैं और हॉर्स के भी पैर चार हैं, तो पास्ट एक्सपीरियंस से ही उसको रिलेट करते हैं, तो एक ही हुआ Factor Affecting. नेक्स्ट आता है personal interest and mindset. We perceive those thinking and quickly and clearly which are concerned with our interest and mindset. Means इसमें कहा है कि जिस भी चीज़ में आपको इंटरेस्ट है वो आप बहुत ही जल्दी कैच कर सकते हैं, बहुत ही जल्दी समझ सकते हैं। ओके, जैसे क्लास चल रही है, हम पढ़ रहे हैं, हमारा जो माइंड है वो इधर से उधर शिफ्ट हो रहा है, दस सेकंड तक मेरी बातों पर ध्यान जाता होगा और टें-, टेंशन कहीं और पहुंच जाता होगा, राइट। लेकिन कुछ ऐसी इंटरेस्टेड स्टोरी चल रही है जो हमारा जो ध्यान है बिल्कुल भी इधर से उधर नहीं हटता, हम बिल्कुल उसी में खोए हुए हैं। पर हम अपनी फैमिली से बात करते हैं तो इंटरेस्टेड वाली बात करते हैं, तो हमारा ब्रेन वो बहुत जल्दी से उसे समझ पाता है। या हम कोई सीरियल देखते हैं तो बहुत ही जल्दी से हमारा ब्रेन उसे समझ पाता है, तो हम परसीव कर लेते हैं। नेक्स्ट इसके बाद आता है acquired interest. Power required interest also and determine the object or object which are perceived. A person who has a hobby of collecting stamp will quickly notice and new stamps on a lady. यानी कि इसमें कहा गया है कि हमारा एक्वायर्ड इंटरेस्ट से मतलब है कि जैसे हर एक इंसान की अपनी अपनी हॉबी होती है, जैसे हम स्टैम्प पेपर टिकट करते हैं, ठीक है, पोस्ट ऑफिस से अलग-अलग टिकट कलेक्ट करते हैं, और इसमें क्या है कि अलग-अलग पोस्ट ऑफिस से टिकट कलेक्ट करने का शौक़ है। अगर कोई पर्सन है उसे स्टैम्प पेपर करने का शौक़ है और उसे कहीं पे भी बहुत सारे कलेक्शन करने हैं, नया टिकट होगा तो नोटिस कर लेगा, ये पहले नहीं था, अब ये नया आया है, ये होता है एक्वायर्ड इंटरेस्ट। नेक्स्ट आता है needs and desire. Our needs for desires also a modify and perceptions beside these our beliefs and opinion and the culture idea also modify for the perceptions of thing and situations and objects. यानी कि और हमारी नीड्स क्या है, ज़रूरतें क्या हैं, और जो हमारा Perceptions है वो अफेक्ट करता है, मतलब हमारी तरफ हम ज़्यादा ध्यान देते हैं। पहले देखा गया नीड्स एंड डिज़ायर, उसके अलावा हमारी जो बिलीफ्स हैं, ओपिनियंस हैं और कल्चरल आइडिया है, उसके अकॉर्डिंग भी हमारा जो Perceptions है और अलग-अलग चीज़ों को परसीव करने का तरीका बदलता है। हम देखते हैं पॉलिटिकल जो पार्टी है, हमारा जो, अ, कंट्री में अलग-अलग भारतीय जनता पार्टी, बीजेपी पार्टी है, समाजवादी पार्टी है, बहुत सारी अलग-अलग पार्टियां हैं। तो अलग-अलग पार्टी में अलग-अलग इसमें क्या होता है कि स्पोर्ट्स भी है, उन पार्टियों को सपोर्ट करने के लिए तो वो क्यों है, क्योंकि उनके बिलीव हैं वो पार्टी सही है, तभी वो एक साथ जुड़े हुए हैं, राइट। हम किसको सबसे ज़्यादा वोट करते हैं? जिस पे हमें सबसे ज़्यादा बिलीव होता है कि ये हमारा काम ये बहुत ही मतलब ये जो बंदा है आसानी से कर देगा, तो हम उसको क्या करते हैं, उसी को ही हम वोट करते हैं जिसे हम ज़्यादा चाहते हैं कि ये जो पीएम बने या मंत्री बने वो हमारे जितने भी नीड्स है उसको ये पूरा कर सकता है, तभी हम उसको क्या करते हैं, वोट करते हैं। तो नीड्स एंड डिज़ायर के अलावा बिलीव्स, ओपिनियन, कल्चर को आइडियाज़ रहता है, वो भी हमारा Perception अफेक्ट करता है। अब अफेक्टर Affecting Perceptions को समझा है, पढ़ा है, इसके मतलब ये नहीं कि Factor Affecting Perception तो Perception इफेक्ट हो रहा है, हम परसीव कर रहे हैं वो Factor अफेक्टिंग में आएगा, ज़्यादा और जल्दी परसीव कर लेगा, तो वो भी Factor अफेक्टिंग में ही इंक्लूड होता है, राइट। नेक्स्ट इसके बाद आएगा Errors इन परसेप्शंस। तो इसमें कहा गया है illusions, face and sensory perceptions in the perceptions of external stimuli, यानी कि परसेप्शंस ऑफ परसीव करने में क्या एरर होते हैं, मीनिंग होता है गलतियाँ, यानी कि एरर्स का जो मीनिंग होता है वो क्या है, गलतियाँ, जो परसेप्शंस को कम या ज़्यादा करने, करना है। यहाँ पर पढ़ेंगे एरर, वो हम गलतियाँ करेंगे परसीव करने में। जैसे हमने कोई इमेजिन शो देखा, राइट, यानी कि मैजिक, इसमें जो मैजिशियन है वो इल्यूजन क्रिएट करते हैं, राइट। नेक्स्ट इसके बाद आता है hallucinations, false sensitive perceptions in the absence of the external stimuli. कोई इन्वायरमेंट में एक्स्ट्रा स्टिमुलाई है तो जिसमें हम फॉल्स परसीव करते हैं, गलत परसीव करते हैं। जैसा कि हम कहीं खुले हैं, खुले में हैं और रस्सी या तार पड़ी हुई है, ठीक है, तार को उठाया, वो स्नेक था, ठीक है, हमने इसको क्या समझा, स्नेक था। तो आपको लगा था कि जो ये रस्सी है, पर रियल में वो क्या था, सांप था, राइट। रस्सी को हमने क्या समझा, यानी कि वो सांप, तो वो रियल में क्या ही था, वो सांप ही था। वहाँ पर उस सिचुएशन में क्या हुआ, फॉल्स सेंसरी परसेप्शंस है, हमने गलत परसीव किया इन द Perception स्टिमुलाई, मतलब जो स्नेक था जिसको हमने रस्सी तार समझ लिया था, गलत यानी कि एक्सटर्नल स्टिमुलाई था जिसको हमने गलत समझ कर रिसीव किया, दैट इज इल्यूजन्स जो कि जादूगर क्रिएट करते हैं। स्टेज पर कुछ होता है और कुछ और दिखा देते हैं, पिजन गायब कर दिया या कोई भी गर्ल्स होती है उसे भी गायब कर दिया, राइट। तो नेक्स्ट इसमें है हेलुसिनेशंस। फर्स्ट था false sensory perceptions in the presence of the external stimuli. External environment में प्लस प्रेजेंट है, उसे हमने गलत समझा और हेलुसिनेशंस में क्या है और इसमें क्या हो रहा है? False sensory perception in the presence of the external stimuli. Environment में कुछ एक्सटर्नल स्टिमुलाई है, ठीक है, जिसको हमने परसीव किया, फॉल्स परसीव किया और कुछ है नहीं पर हमने परसीव कर लिया, राइट। यानी कि फॉल्स परसीव कर लिया है, कुछ है नहीं पर हमने परसीव कर लिया। जैसे कि अब कितने टाइप की सेंस है? फाइव सेंस। और हेलुसिनेशंस है सेंस के अकॉर्डिंग फाइव टाइप का होता है। ऑडिटरी हेलुसिनेशंस, विजुअल हेलुसिनेशंस भी हो सकता है, ये फाइव टाइप्स का भी हो सकता है, ठीक है। कहा है कि एक्सटर्नल स्टिमुलस स्टिमुलाई है ही नहीं है, ठीक है। इसमें कहा है कि जो एक्सटर्नल स्टिमुलाई है ही नहीं है, लेकिन वो फॉल्स परसीव कर रहे हैं, यानी कि वो क्या कर रहा है? फॉल्स परसीव कर रहा है, देख भी रहे हैं और उसे सुन भी रहे हैं। जैसा किसी को कोई घोस्ट दिखाई देता है, दिखता भी है और, और कुछ उसे सुनाई भी दे सकता है। These all things are hallucinations. आप फॉल्स परसीव कर रहे हैं जबकि इन्वायरमेंट कुछ भी नहीं है। ये हुआ Errors in Perceptions, राइट। तो आज जो हमने टॉपिक किया है वो है परसेप्शंस, जो कि मोस्ट टॉपिक। तो आज के लिए इतना ही and thank you for watching my video.